दस कमाल के किचन टिप्स, समय भी बचाएँगे और खाने का स्वाद भी बढ़ाएँगे। एक, जब भी आप मार्केट से पनीर लाएँ तो जब बनाने के बाद जो पनीर बच जाए तो उसको एक डिब्बे या बाउल में पानी डालकर रख दें। पानी इतना डालें कि पनीर पूरा डूब जाए। ऐसा करने से पनीर लंबे समय तक टाइट नहीं होगा और ख़राब भी नहीं होगा। अगर ज़्यादा दिन के लिए पनीर रखना है तो पानी को दो तीन दिन में चेंज करते रहें। दो, अगर आप पापड़ को सीलन से बचाना चाहते हैं तो पापड़ के दोनों साइड हल्का हल्का सा काली मिर्च का पाउडर लगा लें। फिर आप पापड़ को स्टोर करके भी किसी भी कंटेनर में रख दें। इससे आपके पापड़ बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे और इनसे सीलन भी नहीं आएगी और बिल्कुल ताज़ा रहेंगे। तीन, जब भी आप प्याज काटें तो प्याज काटने से पहले छोटा सा आलू काट लें, फिर प्याज काटें। इस इससे आपकी आँखों से पानी बिल्कुल भी नहीं आएगा। तो जब भी प्याज काटें तो एक छोटा सा आलू ले लें और उसको काट लें और फिर प्याज काटें। चार, किचन में काम करते वक्त अगर आपका हाथ जल गया है तो आप पका हुआ केला लें, उसको मैश कर लें, फिर उसको जले हुए स्थान पर लगा लें। ऐसा करने से आपको तुरंत फ़ायदा मिलेगा। नंबर पाँच, अगर आपको पराठे बहुत ही स्वादिष्ट बनाने हैं तो पराठों का, पराठे का आटा लगाते वक्त एक चम्मच बेसन, एक चम्मच बेसन या फिर सोयाबीन आटा डाल दें। इससे पराठे बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और कुरकुरे बनेंगे। तो एक बार आप ऐसा करके देखिए, आपको पराठे बहुत ही पसंद आएँगे। तो एक चम्मच बेसन या फिर एक चम्मच सोयाबीन का आटा डाल दें। छः, जब भी जब भी बिस्किट में सीलन आन, आने लगे तो बिस्किट को एक प्लेट में रखकर 10 मिनट के लिए फ्रिज में रख दें। फिर बिस्किट को 10 मिनट बाद निकाल लें। बिस्किट वापस से क्रंची और पहले जैसी हो जाएगी, टेस्टी। सात, नींबू का रस निकालकर छिलकों को धूप में सुखा दें। फिर इनको कपड़ों की अलमारी में जगह-जगह पर फैला कर रख दें। इससे कीड़े भाग जाते हैं और अलमारी से बहुत ही अच्छी हल्की हल्की खुशबू आती है। आठ, करेले के छिलकों को सुखाकर दाल चावल के डिब्बों में डाल दें। इससे दाल चावल में कीड़े नहीं लगेंगे। नंबर नौ, पके केले के छिलकों को पानी में उबाल लें। फिर बेसन, मसाले, हरी मिर्च और हरा धनिया डालकर अच्छे से मिक्स कर लें।
फिर टिक्की या पकौड़ों के जैसे तेल में फ्राई कर लें और टोमेटो सॉस या हरी चटनी के साथ सर्व करें। ये बहुत ही अच्छी, बहुत ही टेस्टी डिश बन, बनेगी। आप बनाइएगा एक बार। तो पके हुए केले के छिलकों को बिल्कुल फेंकना बंद कर दें। एक तरीके से, इस तरीके से ये डिश बना के तैयार करें आपको और बच्चों को बहुत ही पसंद आएगी। दस, तिल के लड्डू बनाते वक्त इसमें सारे ड्राई फ्रूट्स पीस कर डाल दें। इससे तिल के लड्डू बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही ज़्यादा हेल्दी बनेंगे। हमारी ये वीडियो आपको कैसी लगी ज़रूर बताएँ। अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जो बेल आइकन है उसको प्रेस कर लीजिए। धन्यवाद।